छात्रों के आक्रोज को मिलेगी आवाज और NTA और BHU को देना होगा जबाब नमस्कार स्वागत है आपका BHU World के इस बिसेस वीडियो में जिसमें हम बात करने जा रहे हैं कि आज किस तरीके से ट्विटर पे तुफान आने वाला है साम 6 बजे से लेके रात के 8 बजे तक नम्मर एक पे ट्रेंड कराना है हैच्टाग कैंसिल BHU इंटरेंस और हैच्टाग बाइकोट NTA इस बात की पूरी जानकारी इस बात की पूरी बिस्तित चर्चा इस वीडियो में हम करेंगे एक एक बात आपको समझना ज़रूरी है कई नये ऐसे हमारे बीच बच्चे होंगे जो इस बात से परचित नहीं होंगे क्यों इन दोनों हैच्टाग को ट्रेंड करवाया जा रहा है तो इस वीडियो में मैं एक एक बाते समझाओंगा विसेशकर बच्चों को ये वीडियो पूरा देखना है और जिस तरीके से आपको आज campaign करने बताया जाएगा उस तरीके से अगर campaign करते हैं तो निस्चित ही कुछ सकरात्मक परिनाम आने की उम्मीद है सबसे पहला चीज उन लोगों के लिए जो नए है और पता नहीं है की मामला क्या है और उन लोगों के लिए भी जिनके मन में संसे है कि हमारा topic ये है कि question tough था हमारा topic बिल्कुल नहीं है question tough होना कोई topic ही नहीं है हमारे legal grounds क्या है वो हम आपको समझाएंगे लेकिन उसके पहले देखिए पूरा मामला सोट में है क्या वर्ष 2021 के लिए पहली बार NTA के द्वारा बियेच्चू प्रवेस परिच्छा का और सफल आयोजन लगातार जारी है जिस दिन से परिच्छा की सुरुवात हुई बच्चों की लगातार सिकायते आ रही है कि परिच्छा की दुर्वेवस्था है न तो परिच्छा लेने में जो है कहीं पे कोई सुब्धा उपलवद है और नहीं प्रसन पत्र जो है उसमें किसी भी प्रकार के पूर्व के प्रसन पत्रों से प्रासंगिकता है तो ये मुख्य रूप से मामला है और इसी मामले को लेके B.H.O. और N.T.A. को छात्रों के भी जबाब देना होगा पक्ष क्या है हमारे कानूनी पक्ष क्या है क्यों हम यह मांग कर रहे हैं कि परिच्छा को रद करा कर पुरा परिच्छा का आयोजर होना चाहिए सबसे पहला पक्ष है कि B.H.C. अग्रिकल्चर के प्रवेस परिच्छा में 24 घंटे पहले भी N.T.A. न.A. अड्मिट कार जारी नहीं किया 6 तारीकों एक्जाम है, सुबह 7 बजे क्लोजिंग है सारे साथ बजे के बाद आप इंट्री नहीं ले सकते हैं और दो पहर दो बजे N.T.A. अड्मिट कार जारी करता है पांस तारीकों इतना ही नहीं, रात को 11 बजे हुआ काता है कि रिडाउनलोड कर ये अड्मिट कार को क्योंकि CBT से OMR मोड में करेंगे इसकारनों करने freelance करते हैं नहीं दिया तो इसकाजिम्मेधार कौन है क्या किसी परिच्छा कि सुबा इकजाम है सारे साथ बजे और आप रात को 11 बजे अड्मिट कार जारी करेंगे साफ तोर पे ये NTA की मनमानी है और इस मनमानी के विरुद्ध आवाज उठाएंगे और NTA और BHU दोनों का जवाब देना होगा BHU के वाल ये का कि नहीं बच सकता है कि सब कुछ NTA देख रहा है अगर सब कुछ NTA देख रहा है तो NTA का अपना विश्विद्ध जाले हो BHU तब क्यों? BHU का परिच्छा भवन क्यों? BHU में UIT कंट्रोलर क्यों? हर पद BHU में है हर जगा प्रसासनिक अधिकारी है तो BHU को भी जवाब देना होगा दूसरा हमारा तर्क है कि कोई कोर्स परिच्छा में कई कोर्सेस में ना तो कंप्यूटर ढंग से काम कर रहा है ना तो जो सप्ट्वेर है वो ढंग से काम कर रहा है इसके कारण कई कोर्सेस में लगबग सभी कोर्सेस में समस्याएं देखने को मिली है कि कई बच्चों का जो है question नहीं खुल रहा है, question खुल रहा है तो उसमें हिंदी का option सारे गलत दिये हुए या हिंदी के प्रस नहीं जो है, वो गलत लिखे हुए है या कोई data ही छोड़ दिया गया है, mouse काम नहीं कर रहा है अगला प्रस नहीं हो रहा है, यहां तक की save and next नहीं हो रहा है और इसे कई videos आपको social media पे मिल जाएंगे खास करके आज आप देखेंगे जब बच्चे अपनी सिकायत को दर्ज कराएंगे तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है, क्या बच्चा घर से mouse लेके जाएगा क्या बच्चा हर से computer लेके जाएगा आपने mobile तक पे exam दिलवाया और कई बच्चों को तो exam दिलवाया ही नहीं इसका जिम्मेदार है, NTA और VHU प्रसासन तो उसको जबाब नहीं देनी होगी और यह हमारा legal पक्च है, इस बवस्था को बच्चों को नहीं करना था तीसरा है, कि OMR बेश्ट जहां paper हो रहा था परिच्चा के जो प्रेवेक्षक थे, जो इरिवीडिलेटर थे उनको पता ही नहीं था, परिच्चा लिया कैसे जाता है OMR के जो परिच्चा का दो घंटा समय होता है उसी दो घंटे में OMR रंगने उनको दिया गया सारे साथ से आठ के बीच आप क्या कर रहे थे और इसके बाद और भी कई चीज़े हुई है हलाकि एक बात वो तर्क दे देंगे कि साइन कराना हमारा यह है लेकिन आप OMR जो है, वो समय से पहले भरवाएंगे और हर परिच्चा में ऐसा ही होता है तो यह आपका लीगल पक्स जो है वो कब्जोर है और एक चीज कई जगहों पे अधिकांस जगहों पे कई एक्जामों में परिच्चा समय से सुरू नहीं हुआ प्रस्ण पत्र मिलना चाहिए आठ वजे मिला सब आठ वजे और कलेक्ट जो वो समय से कर लिया गया कुछ जगहों पे तो ऐसा भी सुना गया कि पांच मिनेट लेट से दिया और पांच मिनेट पहले करेक्ट कर लिया तो यह सब चीजें यह दिखाती है कि इन्विग्जिलेटर के नाम पे किसी को भी उठा के एंटिये ने खरा कर दिया था जिसके कारण परिच्छा में परिच्छार्तियों को दिक्कत हुई इसका जवाब बी एच्चो और एंटिये दो लोग देना होगा बी एक प्रवेस्ट परिच्छा में और भी कही एक्जाम में एंटिये ने अपने पैटर्न को फालू नहीं किया उन्होंने इस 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 चाइए तो मैंस किसको काते हैं यही सेंच उन्होंने जो है किया है आपका बीएसी अग्रिकल्चर की ज़ाम में जहां में इस प्रकार की धानली जो है वह बच्चों के साथ की आपको जवाब देना होगा और हमारा पांचमा तर्ख है कि बीएच्चू और बीब अलग से नोटिफिकर्शन जाड़ी हुआ तो आप कैसे अंतिम समय में दोनों परिच्छाओं को एक कर देंगे किस आधार पे आप एक कर रहे हैं दोनों का परिच्छा पैटर्न अलग है दोनों को आप मिला दिए आपको जो है दैविक ज्यान प्राप्त हुआ और आपने क को ताख पे रख पे सब कुछ अपने मन से किया मनमानी किया है इसलिए आपको जबाब देना होगा और अंत में हमारा यह आता है नेतिक मुद्दा जो बच्चों के मन में है किसी भी एक्जाम को कंड़क्ट कराने के लिए जो उसका पैटर्न है जो उसका लेबल है उस पे अगना जास्ता जाता है और अगर किसी लेबल कyasहिंए सख्ता नहीं है तो रफ़ क्यों प्लस टू लेवल पक्जाम होता है जूं पूस्ट लेवल पक्जाम होता है रक्जाम में यह तकल ay Nelson का बच्च्चा उटके है जाएगा क्यों नहीं जो एल्के जी बच्चे को न्यू जाके आपने question को दिया है बच्चों को और मुझे पता है आपने प्रस्ण बनाया ही नहीं है भी एच्चों के लिए आपने जो पूर्व में परिच्छा आयोजित की है यहां तक कि जो नेट की परिच्छा आयोजित करती है वहां से प्रस्ण को सीधा coffee paste किया और डाल दिया बच्चों के इंटरेंस में आपने कभी नहीं सोचा कि क्लास 12 के बच्चे कैसे उन प्रस्ण को करेंगे हाला कि आप का सकते हैं कि मेरा एक्च्छा तो आपकी एक्च्छा से सब कुछ नहीं हो सकता है आप कोई भागी बिधाता नहीं है आप देश की जनता के रखवाले हैं देश की जनता के जो पैसे से टेक्स आ रहा है जिसकी जनता के पैसे से आप उससे काम कर रहे हैं तो आपको छात्रों के हित में काम करना होगा और आपकी मनमानी नहीं चल सकती साथ आपको तो जबाब देना होगा कि आपने क्यों इन बच्चों का मनोवल तो रहा है और इन बच्चों के मनोवल को तोरने के साथ साथ आपने जिस तरह के से इनको हसोसाहित किया है जीवन भड़ ये परिशान रहेंगे जबाब दीजिए आके जबाब दीजिए और अब हम करेंगे कि हमारा बिरोध कैसे होगा ये सबसे इंपोर्टेंट इस बात को समझेगा दोस्तों देखिए बिरोध हमारा जो है वो completely online mood में होगा हम कहीं भी offline तोर पे प्रदर्सन करने नहीं जा रहे हैं घर से बैठेंगे और इस मोबाइल की सकती से NTA की नीव को ही लाड़ेंगे अब करेंगे क्या देखिए अभी से लेके रात आठ बजे तक लगातार बिरोध जाली रहेगा अभी छे बजे हमने ये वीडियो पब्लिस किया है अलग-अलग YouTube चैनल सपोर्ट में आएंगे सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फोटो सेयर करेंगे वीडियो सेयर करेंगे भी सब बात में बताओंगा लेकिन साम छे से रात आठ का जो दो घंटे का समय है उस समय केबल ट्विटर पे आ जाएंगे सारी सकती को ट्विटर पे जोग देंगे और कम से कम 2-2.5 लाग ट्विट करके एक नमبر पे ट्रेंड करेंगे ताकि पता चले NTA को कि चातरों की सकती क्या होती है चातरों का आक्रोज क्या है और उन्होंने क्या किया है सिर्फ NTA को नहीं, बलकि देश की पूरी जनता को पता चलना चाहिए कि किस प्रकार परिच्छा के नाम पे NTA ने धान ली किया है तो आपको ध्यान रहे साम 6-8 अब ट्विटर पे अंदोलन का अपना एक तौर तरीका होता है अगर आप उस तरीके को फॉलो नहीं करते हैं तो आपको दिक्कत आएगी जैसे कि हमें हर ट्विट में एक ही ट्विट और कोट ट्विट करना है री ट्विट से ज़्यादा वेल्यू हमको देना है कोट ट्विट को जब आप retweet पे क्लिक करते हैं तो आपको quote tweet के एक option देता है तो सब में हमको hashtag cancel bho entrance ध्यान से आपको spelling लिखना है और अगर आपको ना मिले तो description में हम डाल देंगे वहाँ से copy करिएगा तो hashtag cancel bho entrance और hashtag boycott nta एक दाम who who spelling इसी तरीके से लिखके अपने हर tweet में, अपने हर retweet में हमको डालना है सबसे पहले एक page में आप क्या करेंगे पहला हमारा काम एक page हम लेंगे और एक page में play card जैसे page ले लिए ऐसे photo की चालेंगे और उसमें लिख देंगे hashtag boycott nta, hashtag cancel bho entrance दो अलग-अलग photo, दो tweet होगा वो और उसको लिख के जो है अपनी तस्वीर post करेंगे दिन भर हमारी DP जो है वो ही रहेगी आज facebook पे चाहे whatsapp पे चाहे आपका कोई ही social media platform हो हर जगा आपकी DP वही रहनी चाहिए ताकि कोई भी आए तो आज पता चल जाए क्या खिर ये है क्या उसको उस मामले में जानने की जो बड़े-बड़े प्रसासनिक अधिकारी है उनको रोचकता है क्या क्यों ये matter trend कर रहा है और उसके बाद आप जो है उसमें trend tag कर दीजिएगा मिस्चित तोर पे NTA को क्योंकि यही जबाब दें उसके लिए इनी को जबाब देना है इनको पता चले कि हमारे बिरेज में campaign चल रहा है फिर बीसी ओफिस बियेच्चू को tag कर दीजिएगा कि इनको भी लगे कि हमारी भी कुछ जबाब देगी है tag करना है PMO इंडिया को इनको tag करने से इनको उपर अलग pressure बन जाएगा कि PMO तक बात जाएगी और फिर आप at the rate World BHU को tag कर दीजिएगा इससे यह होगा कि हम भी tweet का अकलन लेके चल पाएंगे कि कितने tweets वगरा हो रहे हैं जिससे आंदोलन पे जो है नजर बनाई रखी जा सके और आप इसके अत्रिक्त news channel को leaders को जो celebrities हैं जिसको आप follow करते हैं उनको एक दो को tag जरूर कर दीजिएगा आप चाहें तो मुझे भी at the rate सूरज BHU world tag कर सकते हैं ताकि मैं भी आप लोगों के tweet को retweet को सब को देख सको इसके बाद दूसरी बात इस तरीके से यह हमारा जो है कई लोग कहेंगे कि सर यह क्या होता पेज लिखे तो इसी तरीके से आप लिखेंगे उसको सजाईए धजाईए गमात उतना समय नहीं देना है बस एक photo photo उस तरीके से खिचना है कि उस guard में हम असपश तोर पे अपने संदेश को देदे दूसरा क्या करेंगे? दूसरा हम अपने video संदेश को जारी करेंगे video संदेश कैसे जारी करेंगे? अभी मैं Twitch पे आपको कई तरीके से दिखाऊँगा वो video संदेश देखिए संभब हो तो अपने बाता पिता और अपना दोनों का वीडियो संदेश जारी करें अपने दुख को बताएं कि किस तरीके से आपने तयारी की थी और NTA की एक्जाम के बाद आपकी क्या हलत हो गई है किस तरीके से आपको एक्जाम में ठगा गया है और उसमें भी आप सारे एकाउंट्स को जो है वो टेक कर दे PMO को, World BHU को, VC Office BHU को, DGNTA को और ये मेरा एकाउंट है इसके अतरीक ताप जितने भी new channel leaders हैं सबको उस tweet में टेक करें और hashtag ज्यान रखिएगा boycott NTA और cancel BHU interest जो है वो लगातार हमको लगाते रहना है कम से कम 50,000 व्यक्ति को इस आंदोलन में जोरने का हमारा लक्ष होना चाहिए कोई भी व्यक्ति जो इस वीडियो को देख रहा हूँ ये नहीं सोचेगा कि हम नहीं करेंगे हमारे बदले कोई और कर देगा आप ही को करना पड़ेगा भाई सहाब आपको सिर्फ आपको नहीं करना होगा बलकि आपके जितने दोस्ते उनसे करवाना होगा आपके जितने पड़िवार में लोग हैं उनसे करवाना होगा तो 50,000 से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचे इसके लिए तो पहले आप अपने इस वीडियो को स्टेटस पे डाल दीजिए अलग-अलग सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डाउनलोड करके डाल सकते हैं किसी प्रकार का कोई कॉपी राइट स्ट्राइक आपको बियेच्चू वर्ल की तरफ से नहीं मिलेगा और अपने दोस्तों से निवेदन करें कि वो साम में 6-8 के बीच आपके ट्वीट को कोट ट्वीट कर दे और उसमें इस हैस्टेक का जरूर पढ़ियो करें बाइकोट NTA और कैंसिल बियेच्चू इंटरेंस 6-8 के बीच अगर हम 2-5 लाग ट्वीट करवाने में सफल हो जाते हैं तो हमारी बात जिम्मेदार लोगों तक जरूर पहुंच जाएगी इसमें कहीं किसी प्रकार का संसाय नहीं है और फिर अंत में है कुछ लोगों का ये कहना है कि आंदोलन क्यूं कर रहे हैं तो क्यूं तो कर रहे हैं तो पूरा बेस आपको बता दिये दूसरा की आप क्यूं कर रहे हैं तो हमारा मन है, रोक लोगे हमको, धमकी भरे मैसेजेज भेजने से हमें कोई फर्क नहीं परता है, हम बच्चों के पक्ष में खणे हैं, खणे थे, और आगे भी खणे रहेंगे, हमारा काम करने का, पूरा तौर तरीका बिलकूल अलग है, क इस तरीके से भावनात्मक तोरकर ने साथ जुने हैं हम लोग सिरत एक ऐसा नहीं कि ऑनलाइन आइं पड़ाइं चले गए हम अपने बच्चों को अ पना मांते हैं और अपनों की तरह उन के साथ वेवार करते हैं इसलिए अगर वह दुख में हैं तो तो अगर मालीजी कोई कहता है लाव क्या होगा, तो एक बत बताइए, हानी क्या हो जाएगा, क्या हम को इस अंदोलन के करने से कोई हानी है, हाँ, एक दिन हो सकता है हमारा पढ़ने का हानी हो जो बहुत, मालीजी बिद्वान होंगे, जो एक भी दिन ऐसा नहीं होगा, 365 दिन दूरों को यह लगे कि एक दिन हमारा प्रहाई दूर हो जाएजा गा और ॐ जो हमारे माननी जात्र है वो जरूर इस अंदूलान से जूरेंगेगे जो थो हमारे ज्योख़ा के गारें फिरी禁क के-le आपके बदले कोई नहीं आएगा आपको पता है कि किस तरीके से प्रेसर से हम गुजर रहे हैं लेकिन फिर भी हम आपके साथ खरे हैं तो खरे रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए हम आपके साथ खरे हैं और अंत तक खरे रहेंगे इसको ध्यान रखिएगा और जब नहीं करने है वो करना है लाब हमारे हात में नहीं है हमारे हात में आंदोलन करना ट्वीट करना रिट्वीट करना दुनिया को बताना कि हमारे साथ गलत हुआ है हम बताएंगे बस ये बाते हैं और इतनी चीजों को ध्यान रखे अब NTA को इसका जबाब जो हो देना परेगा आज 6-8 को डालिए लेकिन साम 6-8 के भी जो है आप निश्चित तौर पर जुड़ जाईएगा कहां जुरेंगे ट्वीटर पर अच्छा आपको बता दे कोट रिट्वीट कैसे करते हैं ध्यान दीजिए जैसे मैंने ये एकाउंट है सुरज कुमार के नाम से दिखी खुला हुआ वह तो ऐसे आपको दिखने लगेगा साम को क्योंकि सब ट्वीट आएगा जैसे भी एक वाल का कोई ट्वीट है ठीक है सारे दोस्तों के ट्वीट को सारे जो आपके मित्र है जो उस हैस्टेग से ट्वीट करेंगे जैसे क्लिक करेंगे बहुत सारी ट्वीट आपको दिखे हैश्टाग इसको लिख देंगे और इस पहत्व है तूइट करना है हमको सर्फ detweet फोकस नहीं करना है ठीक है तो इस तरीके से हम अपने आंदलन को आज जो है साम 6- criar चलाएंगे और दिन भर सोसल मीडिया प्लेट्फॉर्म पे आप अपने वीडियो शंदेश को स्टेटस पर हर जगा डालिए ताकि दिन भर में एक महौल बन जाए सब लोगों को पता चल जाए कि आज 6 से 8 वजे के बीच कुछ बरा जो होगा और ट्रेंडिंग में आने के बाद निस्टी थी रास्टी मीडिया की नजर इस पर जाएगी तो ये था पूरा वीडियो हमने अपनी और से पूरा प्रियास किया है आपके सपोर्ट करने का और हम इस प्रकार की किसी भी चीज के आपसे कोई अपेक्षा नहीं रखते हैं क्योंकि हम और आप बहुत भावनात्मक्त और पेक दूसरे से जूरे हैं आपको कभी फिल नहीं हुआ होगा कि हम ऑनलाइन जूरे हैं कुछ लोगों का कहना है कि आपने पढ़ाया ऐसा अरे हमने क्या पढ़ाया वह आपको नहीं पता है हमने तो पूरा कोर्सी प्री कर दिया उससे क्या होता है हमने कभी पेड अनपेड इस तरीकी की चीज़े जो हमारे कोर्स के बच्चे वो भी जानते हैं कभी नहीं किया है हमने चात्र को केबल चात्र की नजर से देखा है और आगे भी चातर को चातर की नेजर से देखेंगे और ये बहुत भी डंबना की बात है एक सिक्षक को आके इस प्रकार से अपने बच्चों के लिए आंदोलन का रास्ता एक्तियार करना पर रहा है तो जिन लोगों को पसंग नहीं है वो इस आंदोलन से दूर रहे लेकिन हमारी इक्षा है तो हम आंदोलन करेंगे और चातरों के हित में खरे रहेंगे जै हिन जै भारत